Hi friend, this is Asim from Campus Law Centre, Faculty of Law, University of Delhi. Today I would like to discuss landmark case of Indian Contract Act 1872 which is mentioned in our case mat. Case का नाम है Subhas Chandra Das Mushib versus Ganga Prasad Das Mushib. ये 1967 का केस है और ये जो केस है वो मुख्य रूप से अनड्यू इन्फ्लुएंस पे बेस्ड है। तो चलिए अब इस केस के ब्रीफ फैक्ट पे आते हैं। इस केस में होता क्या है कि एक ग्रैंड फादर होता है, उसके दो बेटे होते हैं, एक बेटा हो गया एस वन, दूसरा बेटा हो गया एस टू, और एक ग्रैंड सन होता है, ग्रैंड सन। तो होता क्या है कि जो ग्रैंड फादर होता है इस केस में, ये वो कुछ एग्रीकल्चर लैंड जो है अपने ग्रैंड सन को गिफ्ट कर देता है और गिफ्ट करने के चार साल के बाद इसकी मौत हो जाती है, यानी कि ग्रैंड फादर की डेथ हो जाती है। तो जो ये दूसरा बेटा होता है इसका, वो इसके ऊपर केस कर देता है कि ग्रैंडफादर ने अनड्यू इन्फ्लुएंस में आकर के प्रॉपर्टी जो है ग्रैंडसन को दे दिया है, इसलिए ये जो प्रॉपर्टी का जो आदान प्रदान है वो वैलिड नहीं है। तो इस केस के मेन ब्रीफ फैक्ट यही है, जिसको इंग्लिश में यहाँ पे लिखा हुआ है, जिसे आप समझ सकते हैं। In this case some agriculture land property was gifted by a person to his only grandson through one of his two sons to the total exclusion of his sons. Although the donor was quite old, he was taking interest in his property. Four years after the gift, he died. After that, the other son questioned the validity of the gift on the ground of undue influence. तो चलिए अब कोर्ट के ऑब्जर्वेशन और डिसीजन पे आते हैं। जब मामला कोर्ट में जाता है तो कोर्ट जो है Raghunath Prasad versus Sarju Prasad case में जो प्रिंसिपल ले डाउन किया गया था उसे अप्रूव करती है और कहती है कि प्रेजेंट केस के फैक्ट को देखते हुए हम ये कह सकते हैं कि प्रेजेंट केस में कोई भी अनड्यू इन्फ्लुएंस जो है वो अराइज ही नहीं होता है। सरकमस्टांशियल एविडेंस ये कहते हैं कि एक ग्रैंडफादर ने अपने ग्रैंड सन को कुछ प्रॉपर्टी जो है गिफ्ट में दिया और ये जो प्रॉपर्टी गिफ्ट में दिया है वो नेचुरल लव एंड अफेक्शन की वजह से दिया है, तो कोई दबाव में नहीं दिया है बल्कि प्यार की वजह से दिया है, इसलिए अनड्यू इन्फ्लुएंस का तो कोई मामला ही नहीं बनता है। इसलिए ये जो ट्रांजैक्शन है वो बिल्कुल वैलिड है, यानी कि ये ट्रांजैक्शन है वो बिल्कुल वैलिड है।
कहने का मतलब ये है कि ग्रैंडसन को जो प्रॉपर्टी मिला है उस प्रॉपर्टी पे कोई क्वेश्चन अराइज नहीं कर सकता है, और ग्रैंडफादर के दूसरे बेटे ने जो केस किया है वो केस हार जाता है और ग्रैंडसन को प्रॉपर्टी जो मिली हुई होती है गिफ्ट के माध्यम से वो बरकरार रहती है। ध्यान रखिएगा, इस केस में रघुनाथ प्रसाद वर्सेस सरजू प्रसाद केस का जिक्र किया गया है, तो इस पे मैंने अलग से वीडियो बना रखा है जिसे आप मेरे ही चैनल के लॉ ऑफ कॉन्ट्रैक्ट के प्लेलिस्ट में जाकर देख सकते हैं। तो आप इस केस को देख लें ताकि आपको ये केस समझने में आसानी हो। तो इस केस के फैक्ट, इशू और जजमेंट यही है। I hope कि आपको ये वीडियो इन्फॉर्मेटिव लगा होगा। अगर वीडियो पसंद आया तो प्लीज़ वीडियो को लाइक करें, शेयर करें। हमसे जुड़े रहने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें। और अगर आपको इस केस का Pdf चाहिए तो कमेंट बॉक्स में WhatsApp नंबर दिया गया है, आप मैसेज करके Pdf ले सकते हैं। Thank you so much.